अगर आप भी एक परफेक्ट ब्लाउज़ बनाना सीखना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है हमें इस तरह का जो है एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है, क्योंकि जो हमारा अस्तर है वो नीचे से स्ट्रेट नहीं है, इसके लिए मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है। इसके बाद हमें लेंथ लेना है, तो जो भी आपका लेंथ हो उसमें आप एक इंच का मार्जिन रखिए। और यहाँ शोल्डर मैंने साढ़े पाँच ली है। शोल्डर हमेशा नेक के अकॉर्डिंग ही होता है। अगर आप इसकी डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं जल्द ही इसके लिए वीडियो लेके आऊँगी। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर आर्म होल सेवन इंच लिया है, क्योंकि जब भी चेस्ट हमारा थर्टी सिक्स होता है तो हम आर्म होल सेवन इंच लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने चेस्ट का मेजरमेंट दे दिया है और फार्मूला भी। तो देखिए इस फार्मूले के अकॉर्डिंग हमें जो है दस इंच रखना है चेस्ट को, और वेस्ट यानी कमर को हाफ इंच कम यानी साढ़े नौ इंच। तो अगर आप इस फार्मूले से बनाते हैं तो आपके ब्लाउज़ में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मैंने यहाँ पर एक गोल शेप दिया है, साथ ही मैंने यहाँ पर देखिए हाफ इंच एक्स्ट्रा ली है, क्योंकि जो आज का हमारा डिज़ाइन है उसके लिए मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है। इसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ब्लाउज़ को कट कर लिया है, लेकिन मैंने इसका नेक अभी तक ड्रॉ नहीं किया है। तो नेक के लिए देखिए हमें मिडिल में इसको एक देखिए निशान बना लेना है। तो मिडिल में ऑलरेडी इसका फोल्ड दिया हुआ है, जिससे मुझे समझ में आ रहा है, मैं फिर भी एक निशान बना रही हूँ। अब दोनों साइड में हमें सवा दो इंच करके लेना है। आप अगर इससे ज़्यादा लेना चाहें तो आप अढ़ाई इंच ले सकते हैं। तो देखिए इसके बाद हमें इसका डीप लेना है। तो डीप हमारे यहाँ पर दस इंच है और दस इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। जहाँ पर हम लोगों ने ये निशान लगाया है उसके साइड साइड में हमें दोनों तरफ अढ़ाई अढ़ाई इंच लेनी है। ऊपर हमें सवा दो इंच और नीचे हमें अढ़ाई इंच ले लेनी है। इसके बाद मैं एक स्क्वायर शेप बना लूँगी। ये हमारा जो नेक है ये राउंड शेप है, बट इसमें थोड़ा सा अलग है। तो देखिए सबसे पहले एक राउंड शेप हमें देनी है। आप इसको जितना भी आपको डीप पसंद हो आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन प्रोसेस ऐसा ही सेम रहेगा। इसके बाद देखिए मैंने मिडिल से थोड़ा सा हट के यानी दो से अढ़ाई इंच साइड करके मैंने इस तरह का एक ड्रॉ कर लिया है, क्योंकि आज का ये डिज़ाइन हमारा इसी तरह का बनने वाला है, जो कि बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो एक साइड का नेक तो हम लोगों ने रेडी कर लिया, अब दूसरे साइड में भी सेम उसी प्रोसेस से मैं इसको राउंड शेप दे दूँगी। आप चाहे तो ये वाला डिज़ाइन स्क्वायर में भी बना सकते हैं। अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं स्क्वायर की भी स्क्वायर में भी ये नेक बना के आप लोग को दिखाऊंगी। इसके बाद देखिए मैंने इसको कट कर लिया है।
जैसे हम लोगों ने निशान लगाया था सेम मैंने इसको कट किया है। अब इसका लुक आप देख सकते हो। तो देखिए अब हमें जो है इसके मेन फैब्रिक को भी सेम इसी तरह से बैठाकर कट कर लेना है और मैं इसके बॉर्डर को जो है अलग से कट करके इसमें डिज़ाइन करूँगी। तो फ्रेंड्स जब भी आप इसका मेन फैब्रिक कट कर रहे हो तो एक बात का ध्यान रखें कि ये जो जो पार्ट है इसको हमें हमेशा जो है लेफ़्ट साइड में रखनी है, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही कपड़े को कट कीजिएगा, क्योंकि अगर कपड़ा अगर आप उल्टा कट कर लेते हो तो आपको बहुत दिक्कत आएंगी, वो सही से नहीं बैठेगा। तो हमेशा आप इस डिज़ाइन को लेफ़्ट में रखें और दूसरा जो पार्ट है उसको राइट में। तो अब देखिए हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं इस पार्ट को जो है अच्छे से सेट कर लूँगी। देखिए मैंने इसके अंदर जो है अस्तर रखा है, पूरे चारों तरफ से इसको हम लोग स्टिच करके सेट कर लेंगे। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको पाइपिंग लगाने का भी बहुत आसान तरीका बताऊंगी, जिससे आप जो है घर में ही बहुत आसानी से पाइपिंग रेडी कर सकते हैं। आपको रेडीमेड पाइपिंग ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए मैंने इसके चारों तरफ जो है अच्छे से स्टिच कर लिया है। और इससे पहले जो है फ्रेंड्स मैंने बहुत सारे सूट कटिंग, गाउन के वीडियोस अपलोड किए हैं, साथ ही पैडेड ब्लाउज़ के भी। तो अगर आप वो सारी वीडियोस देखना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए एक पार्ट को तो मैंने कंप्लीट कर लिया है, दूसरे पार्ट पे भी मैं इसी तरह से अस्तर के ऊपर मेन फैब्रिक को रखकर चारों तरफ से स्टिच कर लूँगी। तो जब भी आप ये वाला ब्लाउज़ बनाएं फ्रेंड्स तो हमेशा इसका फ्रंट पार्ट ही ओपन रखें, बैक ओपन ना रखें, क्योंकि अगर आप बैक ओपन रखेंगे तो आपको यहाँ पर पट्टी और हुक पट्टी और आई लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आप फ्रंट नेक बनाते हो तो ये आप सिंपल इसी तरीके से बना सकते हैं। और देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है मैं उसको कट करके निकाल लूँगी। तो दोनों पार्ट हमारा यहाँ पर सेट हो चुका है। अब हमें इसके नेक में पाइपिंग लगाना है। तो पाइपिंग के लिए फ्रेंड्स जो हमारा बॉर्डर था मैंने उसको ही कट करके तिरछा पट्टी में कट करके ज्वाइन कर ली है। देखिए इसका यही बॉर्डर, ताकि कलर हमारा मैच रहे। और मैंने इसको जो है तिरछा कट करके ज्वाइन किया है। तो तिरछा पट्टी कैसे कट करनी है इसकी भी मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। अब देखिए इसमें हमें नेक के साइड साइड में इसको सेट करना है। तो हमारा जो ये पट्टी है वो उल्टा साइड है, देख सकते हैं पट्टी के उल्टे तरफ मैंने इसको सेट किया है।
और जैसा हमारा नेक है सेम उसी तरह से इसको स्टिच करते जाना है। ये तिरछा पट्टी से जो है पाइपिंग लगाने से ये बहुत इजीली जो है हर एक नेक पे सेट हो जाती है और फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है। तो देखिए मैंने हाफ इंच का सिलाई लगा लिया है। इसके बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हो कि सेम शेप आ चुकी है। अब देखिए हमें इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको देखिए एक फोल्ड करना है, फिर इसको डबल फोल्ड कर लेना है और डबल फोल्ड करते हुए आपको पाइपिंग अटैच करनी है। तो देखिए मैं फिर से यहाँ पर दिखा दे रही हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पर जितना आपको चौड़ा या पतला रखना हो आप रख सकते हो। एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करना है और सामने की तरफ जो है पतला सा पाइपिंग रखना है। साथ ही देखिए एकदम पाइपिंग जो हो रहा है उसके साइड साइड में हमें सिलाई लगानी है, इसीलिए आप लोग धागा भी चेंज मत कीजिएगा क्योंकि पाइपिंग के ऊपर हमें सिलाई नहीं लगानी है, एकदम साइड साइड में। और इसी तरह जो है आपका एकदम परफेक्ट पाइपिंग रेडी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर इसमें पाइपिंग बन के रेडी हो रहा है। तो मैंने इसमें जो है कोई भी धागे का यूज़ नहीं किया है, जो कि आजकल शॉप में मिलते हैं या बहुत लोग यूज़ करते हैं पाइपिंग के लिए। मैंने कोई भी धागा यूज़ नहीं किया है, मैंने नॉर्मल जो है पाइपिंग स्टिच किया है। तो आप लोग भी इस तरह से पाइपिंग लगा सकते हैं, वो भी बिना किसी खर्चे के। तो देखिए मैंने नेक में पाइपिंग लगा लिया है, लेकिन फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसमें फिनिशिंग अच्छे से नहीं आया है क्योंकि हमें यहाँ पर एक और स्टिच लगानी है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए जो हमारा कपड़ा निकला हुआ है, मैं इस कपड़े को फोल्ड करके, यानी इसका जो कोना है उसको इस तरह से फोल्ड करके इसके साइड साइड में एक और सिलाई लगा लूँगी। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप इस साइड में हाथों से सिलाई भी लगा सकते हैं। और आप इस कपड़े पे एक बार प्रेस लगा लीजिए तो आपका नेक जो है परफेक्टली बन के रेडी हो जाएगा और पाइपिंग की भी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। तो देखिए मैं इसके कॉर्नर को जो है इस तरह से फोल्ड करते हुए साइड साइड में स्टिच लगा लूँगी ताकि इससे कोई भी धागा ना निकले।
बस कॉर्नर में हमें थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा और इसको अच्छे से फोल्ड करते जाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पाइपिंग यहाँ पर रेडी हो चुका है, साथ ही हमारा नेक भी रेडी हो चुका है। अब बस हमें इसके दूसरे पार्ट में भी इसी प्रोसेस से पाइपिंग लगा लेनी है। तो बस देखिए मैं इसमें भी हाफ इंच का सिलाई लगाऊंगी और जैसे मैंने उस वाले पार्ट में पाइपिंग अटैच किया था सेम इसी तरह से इसमें भी अटैच कर लूँगी। तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कितने लोग इस तरह से पाइपिंग लगाते हैं। देखिए मैं यहाँ पर भी इस तरह से लगाऊंगी, लेकिन फ्रेंड्स आप लोग एक बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि आपके पाइपिंग की जो भी चौड़ाई हो रही हो या जितना भी आप पतला कर रहे हो उसका जो है वो इक्वल होना चाहिए, किसी में भी ज़्यादा पतला या मोटा ना हो। इससे जो है फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है, देखने में ये अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए मैंने इसमें भी पाइपिंग लगा दिया है। अब सेम उसी तरह से जो है कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए दोनों नेक हमारा रेडी हो चुका है। अब इन दोनों को हमें सेट करना है। तो बस इसके ऊपर हमें इसको रखना है, इसीलिए मैंने हाफ इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था। और इसको जो है एक पिन से हम लोग सेट कर लेंगे ताकि ये इधर से उधर ना हो जाए, परफेक्ट अपने जगह पे ही सेट रहे। और अब हम इसमें पक्की सिलाई लगा लेंगे। तो जो इसका स्टार्टिंग वाला हिस्सा है वहाँ पर हमें दो से तीन बार सिलाई लगानी है ताकि ये आसानी से खुल ना जाए। और बस जैसे हमारा नेक का शेप है उसी तरीके से हमें इसमें सिलाई लगाते जानी है। तो देखिए ये नेक हमारा सेट हो चुका है फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पर इसमें एक ही सिलाई लगाई है। अब मैं पीछे की तरफ से जो इसका दूसरा कॉर्नर जो है वहाँ पर भी एक सिलाई लगा लूँगी। तो नेक की फिनिशिंग हो चुकी है। अब हमें नीचे की तरफ पट्टी ऐड करना है। तो उससे पहले अगर आपको थोड़ा सा भी छोटा बड़ा लगे तो आप उसको थोड़ा कट करके सेप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए इसमें कमर पट्टी लगा लेंगे। तो कमर पट्टी के लिए मैंने यहाँ पर लाइनिंग ले ली है।
तो देखिए इस तरह से कमर पट्टी को हम अटैच कर लेंगे। आप चाहे तो नीचे की तरफ भी पाइपिंग लगा सकते हैं। अब हमें यहाँ पर दो प्लीट्स बनानी है। तो देखिए प्लीट्स के लिए मैं सबसे पहले इसको डबल फोल्ड करूँगी और फिर से एक फोल्ड करूँगी और यहाँ पर एक कट लगा लूँगी। ये कट इसीलिए ताकि हमें पता चले कि हमें कहाँ प्लीट्स बनानी है। और बस इस तरह का एक शेप दे रही हूँ ताकि आपको पता चले कि प्लीट्स के कितने चौड़ाई पे हमें लगानी है। प्लीट्स की चौड़ाई कम से कम जो है हाफ इंच होनी चाहिए दोनों साइड में, ताकि ये वन इंच हो जाए। और बस इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगाते जानी है। तो प्लीट्स बनाना आप बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इससे जो है ब्लाउज़ की फिटिंग्स बहुत अच्छी आती है। दूसरे साइड में मैं इसी तरह से प्लीट्स बना लूँगी। तो देखिए प्लीट्स हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसके अस्तर पर एक और सिलाई लगा लेंगे और बाद में इस पट्टी को मैं हेम करके अंदर की तरफ फोल्ड कर लूँगी। तो देखिए यहाँ हमारा ब्लाउज़ का बैक पार्ट जो है पूरी तरह से रेडी हो चुका है। इसमें मैंने देखिए कुछ शो बटन भी ऐड कर लिए हैं, जिससे इसका लुक और ज़्यादा सुंदर आ गया है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा इसी तरह के कुछ नए नए वीडियोस देखने के लिए। और देखिए इसमें जो बटन है वो मैंने खुद से बनाया है, अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो जल्दी से कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ कल के वीडियो में ठीक साढ़े पाँच बजे। तब तक के लिए बाय बाय।